आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
यह है MNS न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS NEWS TV. मैं हूं आपके साथ सोनल। तो आइए देखते हैं आज कुछ खास खबर। 280 किलोमीटर दूर है तूफान, NDRF-कोस्ट गार्ड की टीमें अलर्ट पर। भुज मिलिट्री स्टेशन पहुंचे मनसुख मांडविया। चक्रवातीय तूफान बिपरजॉय गुजरात की ओर बढ़ रहा है। तूफान के पहुंचने में अभी दो दिन बाकी है, लेकिन अरब सागर से लगे तट पर इसका रौद्र रूप दिखने लगा है। तूफान से निपटने के लिए भारत सरकार और राज्य सरकार की सभी टीमें एकजुट होकर लगी हुई है। मंगलवार को केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया गुजरात के भुज मिलिट्री स्टेशन पहुंचे और तैयारियों का जायजा लिया। इसके पहले मांडविया ने गुजरात के स्वास्थ्य मंत्री और अधिकारियों के साथ बैठक कर तूफान की तैयारियों की समीक्षा की। उन्होंने ट्वीट कर बैठक के बारे में जानकारी दी। मांडविया ने बताया कि चक्रवात का सामना करने के लिए भारत सरकार और राज्य सरकार मिलकर काम कर रही है। डिजास्टर मैनेजमेंट, कोस्ट गार्ड और एनडीआरएफ की टीमें लगी हुई है ताकि चक्रवात का सही से सामना किया जा सके। कोंडला कांडला पोर्ट में चल रही गतिविधि को रोक दिया गया है। बहत्तर गांव से लोगों को निकाला गया। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री ने बताया कि समुद्र तट पर बसे बहत्तर गांव से लोगों और सामान को निकालकर सुरक्षित स्थान पर पहुंचा दिया गया है। क्षेत्र के विधायक और सांसद लगातार संपर्क कर रहे हैं। एनडीआरएफ की दो टीमें को काम पर लगाया गया है। आइए बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। जीतन राम मांझी के बेटे संतोष सुमन ने छोड़ी नीतीश की कैबिनेट। विपक्ष की एकता मीटिंग से पहले कुनबे में फूट। विपक्ष की एकता मीटिंग से पहले नीतीश कुमार को बड़ा झटका लगा है। उनके मंत्रिमंडल में शामिल जीतन राम मांझी के बेटे एससी एसटी कल्याण मंत्री डॉक्टर संतोष सुमन ने मंत्री पद से इस्तीफा दे दिया है। इस्तीफा देने के बाद डॉक्टर संतोष सुमन और उनकी पार्टी हम की ओर से कहा गया कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के स्तर से उनकी पार्टी को जेडीयू में मर्ज करने का दबाव बनाया जा रहा था, लेकिन जीतन राम मांझी इसके लिए तैयार नहीं थे। इसकी वजह से सुमन ने मंत्री पद से इस्तीफा दे दिया है। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार जीतन राम मांझी की नाराजगी को लेकर नीतीश कुमार ने विजय चौधरी को मैनेज करने के लिए लगाया था। आज जीतन राम मांझी अपने बेटे के साथ संतोष सुमन के साथ विजय कुमार चौधरी से मिलने गए थे और उन्हीं को इस्तीफा सौंप दिया। आइए बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ।
पीएम मोदी का अमेरिका दौरा होगा बेहद खास। बाइडेन फैमिली के साथ 21 जून को डिनर, 22 जून को वेलकम सेरेमनी। अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन का परिवार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लिए 21 जून को एक आत्मीय रात्रि भोज की मेजबानी करने की योजना बना रहा है और इसके एक दिन बाद अमेरिकी राष्ट्रपति के आधिकारिक आवास एवं कार्यालय व्हाइट हाउस में राजकीय रात्रिभोज का आयोजन किया जाएगा। अमेरिका के एक वरिष्ठ प्रशासनिक अधिकारी ने यह जानकारी दी। जो बाइडन और अमेरिका की प्रथम महिला जिल बाइडेन ने मोदी को एक आधिकारिक राजकीय यात्रा के लिए आमंत्रित किया है। इस हाई प्रोफाइल यात्रा संबंधी योजना से अवगत एक अधिकारी ने बताया कि इस ऐतिहासिक यात्रा के दौरान 22 जून को साउथ लॉन्स में एक प्रभावशाली स्वागत समारोह आयोजित किया जाएगा और बाद में रात को यहीं पर राजकीय रात्रिभोज का आयोजन होगा, जिसमें मनोरंजन का विशेष प्रबंध होगा। ऐसे ही दिन भर की तमाम बड़ी खबरों से आपको रूबरू कराएंगे। तब तक बने रहिए MNS NEWS के साथ। नमस्कार।
ये है MNS न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS NEWS.